आपको अंदाजा भी नहीं होगा कि आपके लिए कितनी बड़ी खुशखबरी आने वाली है। आपके जीवन से जितनी भी गंदी चीज़ों का प्रभाव था वह दूर होने वाला है। आपका पारिवारिक जीवन ढेर सारी खुशियों, धन और प्यार से भरा रहने वाला है। वहाँ नकारात्मक चीजें थीं, वहाँ नकारात्मक ऊर्जा थी, वहाँ नकारात्मक लोग थे, उन सभी को आपके जीवन से हटाया जा रहा है और आप अपने जीवन में बहुत अधिक आनंद ले रहे हैं। यहाँ मैं आनंद देख रहा हूँ, आप बहुत आनंद ले रहे हैं, आप आनंद ले रहे हैं, बहुत सुखी जीवन। आनंद लेने वाले बहुत खुश होंगे। आज का डाउनलोड संदेश बहुत विशिष्ट है और विशिष्ट लोगों के लिए आया है। मैं ये बात कहूँगा कि जो भी इस वीडियो को सुन रहा है वह ठीक है, जिसने भी इस पर क्लिक किया है, यह वीडियो आपके लिए है। ये आपके लिए इतनी बड़ी चीज़ आई है कि आप खुशी से उछल पड़ेंगे, नाचने लगेंगे। बहुत। यहाँ मैं एक और चीज़ देख रहा हूँ, मैं यहाँ एक और चीज़ देख रहा हूँ। आप लोगों को बहुत मज़ा आ रहा है, उसमें स्वप्न स्वप्न आ रहे हैं। आपको कुछ बहुत ही दैवीय संकेत भी दिए जा रहे हैं, जो संकेत दे रहे हैं कि अब आप जाग जाएं, अपनी गहरी नींद से जाग जाएं। आपके जीवन में जो भी अश्लील रंग थे, जो भी नकारात्मक चीजें थीं, जो भी नकारात्मक ऊर्जा थी जो आपको परेशान कर रही थी, बहुत, वो आपको बहुत अटका हुआ महसूस कराती थी, उन सभी चीज़ों का मतलब है कि अंत होने वाला है। वे सभी चीज़ें समाप्ति की ओर हैं, सभी चीज़ें समाप्त होने वाली हैं और आप अपने जीवन में खुशियों का आनंद लेने वाले हैं। बहुत कुछ ठीक है। दिव्य यहाँ यही कह रहा है कि ब्रह्मांड का खेल शुरू हो गया है, आपके भगवान का खेल शुरू हो गया है। जैसे ही आप इस वीडियो को सुनेंगे, क्या आपको समझ नहीं आएगा? आप खुशी से नाचने लगेंगे। ठीक है, आप नाचने लगेंगे। मैं देख रहा हूँ आपके जीवन में एक बात बहुत महत्वपूर्ण है। खुशी का जो भी मतलब हो, ठीक है, जो भी अच्छी चीजें, जो चीजें आपसे दूर चली गईं, खुशियां जो आपसे दूर चली गईं, सब ठीक है। जो भी सकारात्मक चीजें आपके जीवन से दूर हो गई हैं, ठीक है, वो आपके जीवन में वापस आने वाली हैं। यहाँ मैं यही कहूँगा कि जितनी खुशियाँ आपके जीवन से दूर हो गई थीं, उससे दस गुना ज़्यादा खुशियाँ आपके जीवन में आने वाली हैं। जैसे जैसे आपके जीवन से खुशियाँ दूर होती गईं, मैं देख रहा हूँ कि ऐसा लग रहा है मानो खुशियाँ आपके साथ ही आपका साथ छोड़ गईं। तुम्हें लग रहा था कि खुशियाँ तुम्हारे घर का रास्ता भूल गई है और अब आती भी नहीं। ठीक है, इसका मतलब है कि मैं यहाँ किसी की ऊर्जा महसूस कर सकता हूँ। इसका मतलब है कि तुम सोचते हो कि खुशियाँ शायद मेरे घर का रास्ता भूल गई है।
इसका मतलब वह मेरे घर का रास्ता भूल गया है, और इसका मतलब है कि लंबे समय से आप लोग, मेरा मतलब है, मैं यहाँ देख रहा हूँ कि आप किसी चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा चिंता कर रहे थे, बहुत ज़्यादा चिंतित ऊर्जा, यहाँ मैं देख रहा हूँ, ठीक है। आपके प्रति बहुत ज़्यादा नहीं, मैं एक चीज़ देख रहा हूँ, वो खुशी आ रही है। वो खुशी की ऊर्जा वहाँ है, मैं उसे यहाँ खूब देख सकता हूँ। खुशी बड़ी तेजी से आपकी ओर आ रही है और आपके दरवाजे पर खड़ी है। अब आने वाले भविष्य में आप बहुत खुश होने वाले हैं, मैं उसे यहाँ सुन सकता हूँ। क्या यह मन की बात है? बस कुछ ही दिनों की बात है। मैं तुम्हें एक बहुत ही सकारात्मक ऊर्जा में देख रहा हूँ, जहाँ तुम बहुत खुश हो, प्रसन्न हो और तुम्हारे जीवन की कोई बड़ी इच्छा हो, मैं देख रहा हूँ कि वो यहाँ पूरी हो सकती है। इधर देखिए, मैं देख रहा हूँ कि आपके घर एक पुरस्कार आ रहा है, किसी को भी पुरस्कार मिल सकता है, ठीक है, आपको कोई भी पुरस्कार मिल सकता है, आपके परिवार में किसी को भी, आपके माता पिता, आपके पिता, आपके भाई, आपकी बहन, आपके परिवार का कोई भी सदस्य परिवार, या फिर आपको कोई पुरस्कार मिल सकता है। और मैं यहाँ ये भी देख सकता हूँ कि आपके जीवन में किसी भी तरह का कोई नकारात्मक लोग नहीं थे। ठीक है, जो भी नकारात्मक कार्य थे, वे सभी आपके जीवन से दूर हो गए हैं। आपके जीवन में जो भी समस्याएं पैदा हो रही थीं, वे सभी बैक टू बैक हमेशा के लिए दूर हो गईं। जिन लोगों ने आप पर हमला किया, आपके परिवार पर हमला किया, इन लोगों पर मानसिक हमला किया, इस बुरी नज़र को अपने जीवन से हटा देना ही ठीक है। आपके जीवन में जो भी चीज़ें ऐसी थीं जिनसे आपको बहुत बुरा महसूस हुआ, यानी कि उन्होंने आपको बहुत फंसा हुआ महसूस कराया, ऐसा लग रहा था मानो आप बहुत भ्रमित हो गए हों। क्या आप कारण को लेकर असमंजस में हैं? ठीक है, तो वो लोग आपकी जिंदगी से हमेशा के लिए दूर जा रहे हैं। वो बुरी नज़र, सब कुछ मिटने वाला है। किसी भी तरह का जादू टोना, जो भी गंदा काम था, ठीक है, ये जो भी चीज़ें हैं, नकारात्मक चीज़ें, वे जो भी थे आपके जीवन में, वे सभी चीज़ें खत्म होने वाली हैं। वे सभी चीज़ें हमेशा के लिए, हमेशा के लिए खत्म होने वाली हैं। मैं यहाँ एक चीज़ देख रहा हूँ, ये चीज़ें आपके जीवन में बैक टू बैक हुई हैं। नकारात्मकता का मतलब है आप पर बैक टू बैक मानसिक हमला, ये बैक टू बैक किया गया है, इसलिए अब ये सभी चीज़ें हटाई जा रही हैं। ये सभी चीज़ें पूरी तरह से हटाई जा रही हैं, एक के बाद एक। ये सभी चीज़ें जो आप पर की गई थीं, ये सभी चीज़ें आपके जीवन से हटाई जा रही हैं।
ठीक है, इसका मतलब है कि नकारात्मकता को दूर किया जा रहा है और उन्हें आपके जीवन से हटाया जा रहा है, उन्हें पीट पीट कर आपके जीवन से हटाया जा रहा है, सफाई की जा रही है, पूरी सफाई की जा रही है। उन्हें मार मार कर आपकी जिंदगी से दूर किया जा रहा है। ठीक है, इन लोगों को हटाया जा रहा है, यहाँ तक कि जिनके इरादे बेहद बुरे हों, ऐसे लोगों को भी आपकी जिंदगी से हटाया जा रहा है। मैं आपकी जिंदगी से बहुत दूर हूँ, मुझे यहाँ देखने दो। मेरा मतलब है, कोई कहता है कि जैसा मैंने आपको बताया था, सफाई चल रही है, दिव्या, वे यहाँ सफाई कर रहे हैं, ठीक है, उनमें से बहुत से लोग यहाँ देखे जा रहे हैं, वे उन लोगों को लात मारकर दूर कर रहे हैं आपका जीवन। ये वो लोग कर रहे हैं जो आपकी जिंदगी को ज़्यादा मायने नहीं देते। वे आते हैं और सोचते हैं कि कितने अमीर लोग हैं, वे कितने खुश हैं, उनका जीवन कितना खुशहाल है। ऐसे लोग हैं जिनका कोई मतलब नहीं है, जो लोग ऐसे लोगों को बहुत अधिक महत्व देते हैं। ये लोग जानते हैं कि उनकी स्थिति कितनी ऊंची है, बहुत अधिक है, गंदा है, ठीक है, बहुत बुरा है। ये किसी को भी कहते हैं कि हम बहुत खुश हैं, ना कहने से इन लोगों का मतलब होता है ये बहुत गंदे इरादे वाले लोग हैं, इन लोगों को आपकी जिंदगी से निकाला जा रहा है, ठीक है, पर आपकी तरफ अभी बहुत खुशियां आने वाली हैं और इन लोगों को भगाया जा रहा है, ठीक है, बहुत ज़्यादा। एक चीज़ जो मैं यहाँ देख रहा हूँ वो ये है कि आपने इस चीज़ का बहुत धैर्य से इंतजार किया है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि आपने धैर्य रखा है, आपके धैर्य से आप जानते थे कि एक दिन मेरी इच्छाएं पूरी होंगी, मेरी इच्छाएं पूरी होंगी, मैं जो चाहता हूँ वह मुझे मिलेगा, मेरा समय भी आएगा, इसलिए वह समय आ गया है, ठीक है, यह आपके ऊपर है। वरदान का अर्थ है आपके पास जो कुछ भी था उस पर प्रसन्नता की वर्षा। इस पर तुम्हें वरदान मिल रहा है। परमात्मा आप पर बहुत कृपा कर रहे हैं, वो तुमसे बहुत खुश है। आपका बड़ा अर्थ आपके लिए बहुत बड़ा है, आपके बहुत सारे अर्थ हो सकते हैं। नाम जपना आपकी इच्छा है। यदि आप अपने ईश्वर से कभी नहीं उठे तो निश्चित रूप से उन सभी की जीत हुई है। चार के बदले चार लिखें और परमात्मा को धन्यवाद कहें। आठ लाख अठासी हजार चार सौ चौवालीस लिखें और कहें, हाँ, मैं आपके आशीर्वाद के लिए तैयार हूँ। धन्यवाद दिव्या, मैं अपने आशीर्वाद के लिए तैयार हूँ। आपकी लीला बहुत अच्छी है भगवान, आपकी लीला सबसे परे है। मैं अपने जीवन में खुशियों के लिए तैयार हूँ। अभी मैं रिसीविंग मोड पर हूँ। कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, ठीक है, एक बड़ा अवसर आपकी ओर आ रहा है, भगवान स्वयं प्रदान कर रहे हैं आप ये चीजें। सफलता आपकी ओर आ रही है, ठीक है, आपने बहुत धैर्य रखा होगा। मैंने कहा कि आपने धैर्य के साथ इन चीज़ों का इंतजार किया है, तो अब यह आपकी ओर आ रही है। ये सभी चीज़ें आपके जीवन में आ चुकी हैं।
सफलता आपके पास आने वाली है, आपको कोई बड़ा पुरस्कार मिल सकता है। देखिए, मैं यहाँ आपके घर में चीज़ें आते हुए देख रहा हूँ, वे चीज़ें आपके घर में आएंगी जिससे मैं बहुत अच्छा बन जाऊंगा, ठीक है, बहुत अच्छा होगा, अच्छा माहौल। शायद आप एक पारिवारिक पार्टी कर सकते हैं, आप कुछ करीबी दोस्तों, कुछ ऐसे परिवार के सदस्यों को आमंत्रित कर सकते हैं, ठीक है, अपने घर पर और कुछ खुशहाल स्वस्थ जीवन का आनंद लें, ठीक है, परिवार, पारिवारिक जीवन का आनंद लें, विवाहित जीवन का आनंद लें, अपने परिवार को अपने घर पर आमंत्रित करें, छोटा, एक बड़ी पार्टी है, ठीक है, तो मैं इस चीज़ को देख रहा हूँ, आपको किसी तरह का पुरस्कार मिल सकता है। ये सभी चीज़ें, अगर कोई बिजनेस में है तो कोई बहुत बड़े बिजनेस में है, यह उनके लिए बहुत अच्छा है, उनका व्यवसाय बहुत अच्छा बढ़ सकता है। अगर वे नौकरी में हैं तो ठीक है, संभव है कि आपकी पदोन्नति हो जाए या इंटरव्यू में आपका चयन हो जाए। मैं यहाँ देख रहा हूँ कि किसी की परीक्षा आने वाली है, ठीक है, आप लोग परीक्षा में अच्छे अंक चाहते हैं, आपने परीक्षा में जो भी काम किया है वो अच्छा करना चाहिए। अगर आप इसमें बहुत अच्छा करते हैं, सफल हो जाते हैं तो ये चीज़ें भी हो सकती हैं। ठीक है, तो यह चीज़ यहाँ बहुतायत में दिखाई देती है। आशीर्वाद प्रचुर मात्रा में आपकी ओर आ रहा है। ठीक है, बहुत कुछ। ठीक है, बहुत ज़्यादा। तो ये चीज़ें यहाँ दिखाई दे रही हैं। मैं ये कह रहा हूँ कि कोई बहुत ज्ञानी है, वो कोई अतीन्द्रिय है, जिसकी ऊर्जा मैं उठा रहा हूँ, वो बहुत अतीन्द्रिय है। आप लोग बहुत ज्ञानी हैं, मैं एक बात कह सकता हूँ, आप लोग ऐसे लोग हैं जो आपको बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करते रहते हैं। वे चाहते हैं कि आप मूर्ख बने, ठीक है, वे आपको मूर्ख बनाना चाहते हैं, आपको चमकाना चाहते हैं, लेकिन आप उनके सभी गंदे इरादों को पहचानते हैं। आपके आसपास कुछ लोग हैं, ठीक है, आप उनके हैं, मैं किसकी बात कर रहा हूँ? यदि आप जानते हैं तो वे आपको बहुत बेवकूफ़ समझते हैं, ठीक है, भोला व्यक्ति समझता है कि अब वे सोचते हैं कि शायद आप कुछ भी नहीं जानते हैं, आप ऐसे हैं, लोग आपको आसानी से बेवकूफ़ बनाकर अपना काम बना सकते हैं, लेकिन वे ऐसा नहीं करते हैं। जान लें कि आप बहुत बुद्धिमान हैं और आप उनके सभी इरादों को अच्छी तरह से समझते हैं, उनके दिमाग में इस समय क्या चल रहा है, वे क्या सोच रहे हैं। ठीक है, आने वाले समय में मैं ये चीज़ें देख सकता हूँ। उसे ये सारी बातें साफ तौर पर पता चल जाएंगी कि जिस इंसान को मैं बेवकूफ़ बनाना चाहता था या बनाना चाहता था, ठीक है, उस इंसान ने मुझे बेवकूफ़ समझा, उसने मुझे इतना बड़ा बेवकूफ़ समझा और मैंने अपना मतलब पूरी तरह से उसके सामने जाहिर कर दिया।
उसे मेरा सच उसके सामने आ गया है, मतलब उसने अपना मतलबी चेहरा छिपा लिया है। जो इंसान तुम्हें बेवकूफ़ समझता था वो तुमसे काम करा सकता है। तुम बहुत मतलबी मासूम इंसान हो, शायद तुम हो, तुम कर सकते हो, इसे भी दिखाओ। आप एक मासूम इंसान हैं, आप में से कई लोग हैं जो आपकी आत्मा हैं, आप बहुत पवित्र आत्मा हैं, आप न तो किसी को गलत बातें कहते हैं और न ही आपकी बात सुनते हैं। ऐसा नहीं है कि आप किसी की गलत बातें सुनते हैं, नहीं, आप ऐसा नहीं करते हैं। उसे सुनो, आप तुरंत उत्तर दें, लेकिन अनावश्यक जाल में न फंसें। कोई बात नहीं, बेकार की बातें झूठ बोलने में या किसी को नीचा दिखाने में या दूसरों की चुगली करने में आपकी बिल्कुल भी रुचि नहीं है, लेकिन कोई आपसे कुछ कहता है, जब वो बोलते हैं तो आपका मतलब होता है कि आप ईंट का जवाब पत्थर से देना जानते हैं। मैं यहाँ ऐसी ऊर्जा एकत्र कर रहा हूँ। ठीक है, अगर तुम नहीं गए तो यह वही व्यक्ति है जो तुम्हें मूर्ख समझता था। आने वाले समय में उन्हें सब पता चल जाएगा कि उनका मतलब क्या था, कि आपने उनकी सारी ऊर्जा पढ़ ली है। ठीक है, आप उनके सारे इरादे जानते हैं। आप तो बस ये देख रहे थे कि एक व्यक्ति कितना नीचे गिर सकता है, वह अपना काम पूरा करने के लिए कितना अधिक झूठ बोल सकता है। ठीक है, बहुत झूठा है। मैं यहाँ ये चीज़ देख रहा हूँ। ठीक है, तो डिवाइन किसी चीज़ के लिए हाँ कह रही है। आपको भी यहाँ ये मैसेज मिला है जो मैंने देखा, मैंने आपको बताया कि डिवाइन किसी को हाँ कह रही है। आपने कुछ सोचा होगा, कुछ मांगा होगा, कुछ कहा होगा, इसके लिए परमात्मा आपको हाँ कह रहे हैं। हाँ ठीक है, हाँ, तो किसी का झूठ आपके सामने आ सकता है, उनका जो झूठ है वो आपके सामने आ चुका है और बहुत कुछ अधिक झूठ उनके सामने उजागर हो जाएगा। यहाँ ये दिखाई दे रहा है कि आपका दिव्य मांसल व्यक्ति, ठीक है, आपका दिव्य मांसल व्यक्ति, वह आपसे बहुत प्यार करता है, ठीक है, वह करता है, लेकिन वह आपको वो चीज़ कभी नहीं दिखाता है। वह आपको ये बातें नहीं बताता, वह कभी भी आपको वो लगाव और प्यार नहीं दिखाता जो उसके मन में आपके लिए है, लेकिन बहुत जल्द वो आपको ये चीज़ें दिखाएगा, ठीक है, वो आपको ये बातें समझाएगा कि आप उसके लिए क्या मायने रखते हैं, क्या है तुम्हें उससे मतलब है। बहुत बहुत आप उनके लिए बहुत अनमोल हैं, ठीक है, ये बात यहाँ कम, वो बात हम आपको बताएंगे, ठीक है, हम जरूर बताएंगे। हो सकता है कि हमने आपको अभी तक नहीं बताया हो, तो शायद हम आपको आने वाले समय में बताएंगे, अभी या अभी इस वीडियो के बाद हम आपको कुछ बताएंगे। आप ऐसी बातें सुनते हैं। देखिए, यहाँ एक बात बिल्कुल स्पष्ट है, यहाँ मैं देख रहा हूँ कि आपको कोई बड़ा पद नहीं मिलने वाला है, ठीक है, जहाँ आप प्रधानमंत्री बन सकते हैं। अब मैं मजाक कर रहा हूँ, हम ऐसे नहीं हैं, ये बहुत मतलब है।
सम्मान की स्थिति में मैं देख रहा हूँ कि आप जो चाहते हैं वो आपको मिल सकता है, ये ठीक है। इसका मतलब ये है कि लोग आपसे थोड़ा नीचे हैं, आप उनसे ऊपर हैं, आप उन्हें समझा रहे हैं, आप उन्हें बता रहे हैं, इसलिए यह बात देखने में आ रही है यहाँ बहुत ज़्यादा। मैं नकारात्मक हूँ, लोगों को आपसे दूर किया जा रहा है, ठीक है, उन्हें झाड़ू और लात मारकर हटाया जा रहा है जो आपकी ऊर्जा को बहुत अधिक खिलाना चाहते हैं, आपकी ऊर्जा को चुराना चाहते हैं, ऊर्जा पिशाच लोगों को आपके जीवन से दूर किया जा रहा है। नकारात्मक लोगों को हटाया जा रहा है, नकारात्मक लोगों के सभी प्रकार के गलत इरादे जो वे आप पर करते हैं, उन्हें बाहर निकाला जा रहा है और फेंक दिया जा रहा है। आपके जीवन को बहुत स्पष्ट रूप से स्पष्ट रूप से देखा जा रहा है। नकारात्मकता से मुक्त, ये चीज़ यहाँ बहुत ज़्यादा दिखाई देती है, इसलिए ये चीज़ बहुत ज़्यादा दिखाई देती है। आपके जीवन से बहुत गंदी चीज़ें दूर हो रही हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमो नमः, इसका जाप करें। जो भी गंदी यानी गंदी चीज़ें आसपास में नकारात्मकता है, वे सभी इस बहुत अच्छे मंत्र का जाप कर सकते हैं। इसलिए राधा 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 से लेकर ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमो नमः, आप सभी नकारात्मकता से मुक्त नहीं हैं। ये बात यहाँ बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। जहरीली चीज़ों से मुक्त रहना ठीक है। आपके आसपास की ऊर्जा बहुत सकारात्मक रहने वाली है। जहरीले लोग दूर हो रहे हैं। यही सबसे बड़ा कारण है, यही सबसे बड़ा कारण है कि ये सारी चीज़ें आपके जीवन से उल्टी पड़ रही हैं। जो भी बातें आपको परेशान कर रही थीं वो आपको हमेशा के लिए परेशान कर रही थीं। ये लोग आपकी ज़िंदगी से हमेशा के लिए दूर होते जा रहे हैं। आपका नेता भी कौन है जो आपको चोट पहुंचाने की कोशिश करता है? अपने जीवन को बहुत अधिक खराब करने का प्रयास करें। चलिए बात करते हैं खींचतान की। ठीक है, या लड़ाई में बने रहो, ये तमीज़ नाम की कोई चीज़ नहीं है। मैं उन लोगों के बारे में बात करूंगा जिन्हें आप जानते हैं। आप जानते हैं कि आपके जीवन से उन चीज़ों को हटाया जा रहा है। आप अपने स्तर के नहीं हैं, अपने स्तर के नहीं हैं जो उनका स्तर है, तो लोगों को आपके जीवन से नहीं हटाया जा रहा है। ठीक है, वे लोग आपके जीवन से जाने वाले हैं। जो भी बातें आपसे छुपी हुई हैं वो आपके सामने आ सकती हैं। परमात्मा कह रहे हैं कि छुपी हुई बातें नहीं रहेंगी, छुपी नहीं रहेंगी। तुम्ही से छुपी हुई है वो नकारात्मक बातें, वो तुमसे छुपी हुई है। धन्य है, ठीक है, आप सकारात्मकता की ओर बढ़ रहे हैं और अच्छे कार्य आपके जीवन में आ रहे हैं। आप अपने जीवन में अच्छे कार्य कर रहे हैं और आप इसमें सफल भी हो रहे हैं। जीवन भी बहुत जल्द यहाँ सफल हो जाता है और ये दिखाया गया है कि आपके जीवन को बदलने वाली चीज़ है। शिफ्ट होना ठीक है। बहुत सारी मशहूर हस्तियों की तरह कई उत्सव आने वाले हैं, ठीक है, खुशियाँ आने वाली हैं। ये तीन से चार रीडिंग से आने वाली हैं।
सेलिब्रेशन यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन यहाँ भी अचानक से मेरे मुंह पर आ गया, मेरे मुंह पर आ गया, ठीक है। और अगर बहुत ज़्यादा है तो बहुत ज़्यादा भी हो सकता है। अगर मैं इस चीज़ को बहुत हाईलाइट होकर देखूं तब ये बहुत ही हाईलाइट होता है। तो आपके बीच किसी के लिए विशिष्ट संदेश आया है, आपके जीवन में एक उत्सव आ सकता है, ठीक है। आपके जीवन में कुछ उत्सव आ सकते हैं। परिवार में कुछ ऐसा माहौल बनाया जा सकता है कि कुछ ऐसी चीज़ें बनाई जाएं जिससे उत्सव का माहौल बने, ठीक है। ये चीज़ें यहाँ हैं और भी आ रही हैं। अगर आपके जीवन से किसी तरह की नकारात्मक चीज़ें चली जाएंगी तो नकारात्मक लोगों के पास कौन जाएगा जिन्होंने अपनी गंदगी फैला रखी है। तीव्रता, तो मैं इतना जानता हूँ और आप भी जानते हैं कि ये बुनियादी चीज़ें हर कोई जानता है, जैसे नकारात्मक चीज़ें, नकारात्मक लोग, नकारात्मक ऊर्जा, हमारी ऊर्जा घर से जो भी चीज़ें हमसे दूर होती हैं तो हम बहुत अच्छी चीज़ों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं, ठीक है। हम अपनी तरफ से बहुत अच्छी चीज़ें लेकर आते हैं और परमात्मा और चीज़ें हमें देती भी हैं। तो यहाँ जश्न भी हो सकता है। मैंने भी कहा था अवार्ड, मुझे अवार्ड नहीं मिल सका, किसी को अवार्ड मिल सकता है। मेडिकल, मेडिकल मेरे पूरे परिवार का मेडिकल कर रहा है, मेरा परिवार पूरी मेडिकल लाइन में है, मेरे पिता एक डॉक्टर हैं, तो यह मुझे यहाँ भी दिखा रहा है कि कोई मेडिकल लाइन से है। एस्ट्रो, चाहे एस्ट्रो हो या मतलब ये सभी टैरो रीडिंग, इन सभी चीज़ों में बहुत रुचि रखते हैं, बहुत ज़्यादा है। ये चीज़ यहाँ बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है, तो हो सकता है कि ये कोई ऐसा क्षेत्र हो जिसमें आप मेहनत कर रहे थे, काम कर रहे थे, वहाँ से कठिन, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा आपको कोई शुभ समाचार मिल सकता है, ठीक है। यहाँ परमात्मा कह रहे हैं तुम आगे बढ़ते रहो, तुम्हें पीछे मुड़कर नहीं देखना है, अपने अतीत को याद नहीं करना है, इसे अपने पास छोड़ो, मिट्टी ढूंढो, आगे बढ़ो। नकारात्मक लोगों तक जहरीली बातें पहुंचाना ठीक है, उन सभी चीज़ों पर आगे बढ़ें जिनके बारे में सोचकर आप चिंतित हैं, जिनके बारे में आप अपने स्वास्थ्य संबंधी मुद्दों के बारे में सोचते हैं। आइए ऐसी चीज़ों के बारे में जानें। समय के समय में नाम प्रसिद्धि का खेल, ठीक है, ये बहुत है। आप बहुत सम्मान करते हैं, अपने परिवार में अपने परिवार का सम्मान करते हैं, अपने परिवार में हर क्षेत्र में अपने परिवार का सम्मान करते हैं और आपको सफलता का मतलब है। लोग यहाँ हैं, परमात्मा उन सबको उखाड़ कर फेंक रहा है, तो तुम्हें इसमें प्रवेश क्यों करना है, तुम्हें जाना क्यों है, यह क्या है, क्या कर रहा है, ये क्यों नहीं करना है, ये सब क्यों नहीं कर रहे हो। बड़ी बातें, बस बहादुर के साथ आगे बढ़ें। आप बहादुर के साथ पढ़ रहे हैं, ठीक है, बहुत अच्छे हैं। महादेव जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए हर हर महादेव टाइप करें। आपकी आत्मा महादेव जी से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। इसे आगे देखें। इस संदेश में कुछ ऐसा है जो आपके जीवन में प्रचुरता प्रकट करने में मदद करेगा। कृपया इसे नज़रअंदाज न करें।